मिलिंग के लिए गोदामों पर डीओ लेकर धान उठाव के लिए पहुँच रहे मिलरों को कई समर्थन मूल्य धान खरीदी केंद्रों के संचालक और व्यवस्थापक बैरंग वापस लौटा रहे हैं। ऐसे ही एक मामले की जाँच हेतु जब गोदामों की तलाशी लेने गुरुवार को जिला मार्केटिंग अधिकारी कार्यालय गोंदिया से अफसरों की टीम गई तो 8000 क्विंटल धान दो गोदामों से गायब मिला। अफरा तफरी कर गायब किए गए धान की राशि एक करोड़ पचपन लाख बीस हजार रुपए बताई जा रही है। अब इस मामले में सालेकसा थाना कोतवाली पहुँच फरियादी जिला पणन अधिकारी मनोज बाजपेयी द्वारा समृद्ध किसान शेती उद्योग साधन सामग्री पुरवठा व खरेदी बिक्री सेवा सहकारी संस्था मर्यादित सालेकसा के अध्यक्ष, व्यवस्थापक, ग्रेडर और संचालकों सहित कुल पंद्रह लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कराया गया है। बता दें कि समर्थन मूल्य पर जब किसानों से धान खरीदा जाता है तो धान खरीदी के पश्चात उस धान को संस्था के गोदामों में ही रखा जाता है, जिसके बाद कस्टम मिलिंग के लिए मिलरों को डीओ जारी किया जाता है। इस पर्ची को लेकर मिलर्स खरीदी केंद्रों के संग्रहण गोदामों पर पहुँचते हैं तथा धान का उठाव कर उसकी मिलिंग करते हैं और तय लिमिट के आधार पर वेयरहाउस व एफसीआई के गोदामों में चावल जमा कराया जाता है, जिसके बाद ये चावल सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत राशन दुकानों में भेजा जाता है, जहाँ से गरीब के बीच ये वितरण होता है। लेकिन कुछ खरीदी बिक्री के संचालक सरकार के पैसों से खरीदे गए अच्छी क्वालिटी के धान को गोदामों से निकालकर खुले बाजार में बेच देते हैं तथा उसकी जगह उसी गोदाम में नमी की अधिक मात्रा का घटिया धान रखा दिया जाता है तो कई धान का ही गबन कर दिया जाता है। ऐसे मामले सरकारी अमले की उदासीनता और सिस्टम की खामियों को उजागर करते हैं। इस प्रकरण में संस्था द्वारा किराए पर लिए गए ग्राम साखरी टोला व कुनबी टोला अंतर्गत आने वाले ग्राम रोंडा स्थित गोदामों की जाँच संस्था के कर्मचारी व व्यवस्थापक को साथ लेकर अफसरों द्वारा गुरुवार को की गई, लेकिन दोनों खरीदी केंद्रों के गोदामों में महज कुछ धान के बोरे दिखाई दिए। मतलब रजिस्टर स्टॉक चेक करने पर 8000 क्विंटल धान गायब है। अफरा तफरी किए गए धान के अनुमानित राशि एक करोड़ पचपन लाख बीस हजार रुपए बताई जा रही है। धान संग्रहण केंद्रों के बीच जाँच पश्चात गोदामों से धान गायब होने पर अब सरकार से धोखाधड़ी किए जाने के चलते FIR दर्ज कराई गई है। अब जिला प्रशासन और पुलिस विभाग द्वारा सभी के खिलाफ वैधानिक कार्रवाई भी की जाएगी। विशेष उल्लेखनीय है कि सरकार के द्वारा किसानों से धान की खरीदी समर्थन मूल्य पर की गई थी। इसके लिए जिले में सभी संस्थाओं के लिए अलग-अलग धान खरीदी का लक्ष्य रखा गया था। इसी के तहत जिले के सालेकसा तहसील की संस्था समृद्ध किसान शेती उद्योग साधन सामग्री पुरवठा व खरीदी बिक्री सेवा सहकारी संस्था द्वारा हजारों क्विंटल धान की खरीदी की गई थी, जिसमें से कुछ धान का उठाव कर लिया गया था। शेष धान का उठाव होना बाकी था, जिसमें से 8000 क्विंटल धान गायब है।
KESARI UJALA NEWS के लिए गोंदिया से रवि आर्य की रिपोर्ट।